डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपको क्लास एट्थ एक्सरसाइज 19 ए को कंप्लीट करवाऊंगा। इसमें हमें सैंपल स्पेस के बारे में स्टडी करना है। जो चैप्टर है हमारा प्रोबेबिलिटी, उसमें सैंपल स्पेस भी एक इंपॉर्टेंट थिंग होती है जो हमें पता होनी चाहिए। अब पहले इस एक्सरसाइज को करने से सैंपल स्पेस के बारे में जानते हैं कि ये क्या होता है। सैंपल स्पेस का मतलब है कोई भी जो इवेंट होगा उसमें कितनी पॉसिबल आउटकम्स हैं वो सारी की सारी हमें लिखनी होती हैं सैंपल स्पेस के अंदर। ठीक है, कोई भी इवेंट जिसमें जितनी भी पॉसिबल आउटकम है सारी की सारी हमें लिख देनी है, उसको हम बोलेंगे सैंपल स्पेस। अब सैंपल स्पेस को लिखने के लिए कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं, जैसे एक तो हमें कर्ल ब्रैकेट का यूज़ करना है, ठीक है, कर्ली ब्रैकेट जो होती हैं इनका यूज़ करना है और हर एक आउटकम को कॉमा से सेपरेट कर देना है। ठीक है, जैसे फर्स्ट है toss a one rupee coin, एक रुपए के सिक्के को उछालेंगे तो सैंपल स्पेस क्या हो सकता है, उसके लिए आपको पॉसिबल आउटकम पता होनी चाहिए। अब सिक्के को उछाल रहे हैं तो या तो हेड आएगा या फिर टेल, और एक ही सिक्का है तो सैंपल स्पेस बन जाएगा एच टी। ठीक है, हेड आएगा या फिर टेल आएगा, ये अलग इवेंट है, ये सॉरी इवेंट एक ही है, ये अलग आउटकम है, ये अलग आउटकम है, दोनों को सेपरेट करेंगे कॉमा से। सेकंड अगर हम देखें six face faces of die are, अब देखो डाई होता है जिससे हम लूडो खेलते हैं, आपने भी खेला होगा लूडो, लेकिन इसमें डिफरेंस क्या दे दिया गया कि जो डाई है उसके ऊपर एक तरफ वन है, फिर टू टू दो बार है, फोर भी दो बार है और सिक्स है। तो इसमें पॉसिबल आउटकम क्या हो सकती है। अब सैंपल स्पेस के अंदर आपको क्या ध्यान देना है, एक ही नंबर को दोबारा दोबारा रिपीट नहीं करना है। अब जैसे या तो वन आ सकता है, डाई को उछालेंगे, या फिर क्या आ सकता है, या फिर आ सकता है टू, तो कॉमा लगा के सेकंड आउटकम हो सकती है टू, फिर नेक्स्ट हो सकती है फोर, नेक्स्ट फोर दो बार है तो दो बार लिखने की जरूरत नहीं है, नेक्स्ट हम लिख देंगे सिक्स। तो ये बन गया इसका sample space question number B के लिए, ये था ए के लिए। नेक्स्ट है सी पार्ट, तो इसमें अगर आप देखें a ball is drawn from a bag containing thirty six red balls and one white ball, तो इसका सैंपल स्पेस क्या होगा, चाहे बॉल्स कितनी भी हों, यहाँ पे आपने एक बात ध्यान देनी है, जो उसका टाइप है हमें सिर्फ वही सैंपल स्पेस के अंदर लेना है। जैसे इसमें 36 रेड बॉल है, अब 36 में से कोई भी रेड बॉल निकल जाए तो नाम तो उसको हम यही देंगे ना कि रेड बॉल निकली है। तो इसलिए यहाँ पे आपको क्या लिखना है, एक तो आप लिखेंगे रेड बॉल भी लिखना है तो लिख सकते हो आप रेड, और दूसरा वाइट। तो सैंपल स्पेस में क्या है कि आउटकम इसकी दो हो सकती हैं, या तो वो रेड बॉल निकल जाए या फिर वाइट बॉल निकल जाए। नेक्स्ट डी वाले में आप देखें, a ball is drawn from a bag of three red balls, four green balls, five blue. तो अभी अभी मैंने जैसे ऊपर समझाया सेम वैसे ही, तो इसका जो सैंपल स्पेस आप बनाएँगे उसमें हमें क्या लिखना है, रेड और सेकेंड है ग्रीन और नेक्स्ट है ब्लू। बस ये आपको लिखना है, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। तीन रेड है तो तीन बार रेड लिखें, ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर रेड बॉल आ रही है तो वो तीनों में से कोई भी हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है ई पार्ट। ई में देखें आप, a slip drawn from ten identical slips of paper labelled. अब स्लिप्स हैं रखी हुई हैं, उनके अंदर लेबल कैसे किया गया है, वन, एक स्लिप के ऊपर वन है, दो स्लिप्स के ऊपर थ्री लिखा हुआ है, तीन स्लिप्स के ऊपर फाइव है, ऐसे ही सिक्स और टेन। तो आपको सैंपल स्पेस जब लिखना है तो सैंपल स्पेस में आप क्या लिखेंगे कि अगर हम स्लिप निकाल रहे हैं या तो उसमें आ सकता है वन या फिर आ सकता है थ्री, कोई भी थ्री आ जाए कहेंगे तो उसको थ्री ही, इसीलिए हम सिंगल जो है सैंपल स्पेस के अंदर लेते हैं। फिर फाइव आ सकता है या सिक्स आ सकता है या फिर आ सकता है टेन। तो ये आपका सैंपल स्पेस तैयार हो चुका है। नेक्स्ट हम करते हैं एफ पार्ट। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, आपका एक एक सब्सक्रिप्शन हमारे लिए बहुत मायने रखता है। नेक्स्ट है F, a spinner like this is spun, मतलब इस तरह के एक स्पिनर को स्पिन किया जाता है तो क्या सैंपल स्पेस होगा। तो इसमें पॉसिबल आउटकम कितनी हो सकती हैं, फोर ही हैं, या तो ए होगा या बी या सी या फिर डी। सॉरी, ब्रैकेट करली ही लगानी है हमें, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट आप देखें जी पार्ट जो है a regular tetrahedron on the side of which, जिनकी साइड्स के ऊपर टेट्राहेड्रॉन है, फोर फेसेस वाला होता है, तो इसके ऊपर one two three four mark किया गया है, इसको दो बार ट्वाइस रोल्ड किया गया है। यहाँ पे ये चीज इंपॉर्टेंट है, समझने वाली है। अब ट्वाइस का मतलब क्या है यहाँ पे, अगर तो सिंगल बार होता तो आप क्या लिखते, तो सिंगल के लिए सैंपल स्पेस बनता आपका वन टू थ्री फोर, ठीक है। बट यहाँ पर दो बार ट्वाइस किया गया है, सॉरी ट्वाइस बार रोल किया गया है उसको, तो इसका मतलब क्या है, मतलब एक बार रोल करेंगे तो क्या पता वन आ जाए, दूसरी बार रोल करने से भी वन आ जाए, तो इस बार जो एक सिंगल आउटकम होगी वो ड्यूल में आएगी। कैसे आएगी, जैसे मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। फर्स्ट बनेगा या तो पहली बार में भी वन आ जाए, दूसरी बार में भी वन आ जाए, ठीक है, ये एक ही इवेंट है। सेकंड बनेगा या तो फर्स्ट टाइम वन आ जाए, सेकंड टाइम टू आ जाए, ठीक है। फिर या तो फर्स्ट टाइम वन आ जाए और सेकंड टाइम थ्री, ऐसे ही फर्स्ट टाइम वन, और सेकेंड टाइम फोर, ये हो गई चार। फिर सेकंड केस क्या होगा, फर्स्ट टाइम में तो टू आ जाए, सेकंड टाइम में आ जाए वन। नेक्स्ट हो सकता है केस टू दोनों बार ही टू आ जाए, क्योंकि हम दोनों दो बार उछालेंगे ना उसको, फर्स्ट और सेकंड दोनों बार हमें इवेंट का आउटकम लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सिंगल एक सिंपल आउटकम है। ऐसे ही आपकी सिक्सटीन ये बन जाएंगी, टोटल सिक्सटीन बन जाएंगी। इस तरह से आप देख सकते हैं three one three two three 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 four four one four two four three four four, ठीक है। तो ये आ जाएगा इसका सैंपल स्पेस अगर हम इनको दो बार उछालते हैं तो। नेक्स्ट है draw a tree diagram for the sample space of a ball to be taken out from a bag with one red one green. तो एक तो इसमें रेड बॉल है, एक है ग्रीन बॉल, ठीक है। तो हमें करना क्या है, निकालना है, लेकिन कितनी बार, थ्री टाइम्स। तो तीन आउटकम होंगी यहाँ पे एक इवेंट के अंदर, ठीक है। The ball is put back after each draw, मतलब जब हम निकाल लेते हैं बैग में, हमें नहीं पता वाइट, एक वाइट है और एक, सॉरी वाइट गलत बोल दिया मैंने, ग्रीन है और रेड है, तो हम जो है बिना देखे उसमें से निकालेंगे। अब जो बाल निकल जाएगी उसको दोबारा वापस रखना है और फिर मिक्स करके उसमें से दोबारा निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें एक ट्री डायग्राम बना के दिखाना है, तो वो कैसे बनेगा उसको हम सीखते हैं। सबसे पहले किसी एक को सिलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए फर्स्ट बार जो हमारे फर्स्ट, क्योंकि थ्री टाइम्स निकालना है, फर्स्ट टर्न में फर्स्ट बॉल रेड निकलती है, फिर हमने उसको अंदर डाल दिया दोबारा से, फिर क्या हो सकता है कि दोबारा से वो रेड निकल जाए, हो सकता है, या फिर हो सकता है कि ग्रीन आ जाए, ठीक है। अब हमने फर्स्ट हम ट्री बना रहे हैं, इसका दो केस बनेंगे इसके। फर्स्ट में हमने केस लिया कि फर्स्ट, ये तो थी फर्स्ट टर्म, ठीक है, फर्स्ट में जब निकाला तो रेड आ जाए, फिर सेकंड टाइम में या तो रेड आ जाए या फिर ग्रीन आ जाए, ठीक है। और थर्ड टाइम में क्या हो सकता है, थर्ड टाइम में भी रेड आ जाए। तो पहला इवेंट क्या बनेगा, फर्स्ट टाइम में भी रेड आ जाए, सेकंड में भी रेड और थर्ड में भी रेड। तो इसका इवेंट क्या बन जाएगा, रेड, रेड और रेड, ठीक है। दूसरा केस क्या हो सकता है, फर्स्ट टाइम में तो आ जाए रेड, सेकंड टाइम में भी रेड आ जाए, लेकिन थर्ड टाइम में ग्रीन आ जाए, तो ये बन जाएगा रेड, रेड और ग्रीन। ऐसे ही फर्स्ट टाइम में तो रेड है, सेकंड टाइम में ग्रीन, लेकिन क्या पता थर्ड टाइम में फिर से रेड आ जाए, तो ये इवेंट क्या बन जाएगा, आर, जी और आर। फिर नेक्स्ट क्या केस हो सकता है, फर्स्ट में भी रेड, सेकंड में ग्रीन और थर्ड में भी ग्रीन आ जाए, तो ये हो जाएगा आर जी जी, सबके बीच में कोमा जरूर लगाना है। फर्स्ट तो ये हो गया, ठीक है। अब आते हैं सेकंड केस में कि जो फर्स्ट टर्न थी उस केस में हमारे पास क्या आ जाए, ग्रीन आ जाए, ठीक है। तो सेकंड वाले टर्न में हम केस लेते हैं कि रेड आ जाए और थर्ड में भी रेड आ जाए, तो क्या केस बनेगा, तो बनेगा जी आर आर, ठीक है। फिर हम केस लेते हैं फर्स्ट में ग्रीन आ जाए, सेकंड में रेड और थर्ड में भी ग्रीन आ जाए, तो बन जाएगा जी आर जी, ठीक है। फिर नेक्स्ट केस हम लेते हैं कि फर्स्ट में तो था ग्रीन, लेकिन सेकंड में आ जाए ग्रीन और थर्ड में आ जाए रेड, तो ये हो जाएगा ग्रीन ग्रीन रेड, ठीक है। और लास्ट इवेंट हो सकता है तीनों टर्न में ही ग्रीन आ जाए, तो ये हो जाएगा ग्रीन ग्रीन एंड ग्रीन, ठीक है। तो कितने केस बन गए हमारे पास, टोटल एट केसेस बन गए हैं, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट देखते हैं, list the sample space and all the simple event for each of the following. Same question है, कोई भी डिफरेंस नहीं है, बस क्या एक्स्ट्रा पूछा गया हमसे, सैंपल स्पेस तो हमने लिख देना, फिर जो सिंपल इवेंट, जितने भी सैंपल स्पेस में हमारे पास आउटकम होंगी सबको अलग अलग से आपको लिख देना है, तो कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जैसे फर्स्ट है ए पार्ट में है throw a regular tetrahedron, tetrahedron होता है जिसमें चार फेसेस हैं, कलर्ड ऑन ईच साइड, हर एक साइड पे कलर है, इस बार काउंटिंग नहीं है, तो कलर कौन कौन से हैं, ब्लू ग्रीन वाइट रेड। तो आप क्या करेंगे, इसका सैंपल स्पेस जो है वो लिखेंगे ब्लू, फिर ग्रीन, फिर वाइट, फिर रेड, ये बन गया इसका सैंपल स्पेस। और सिंपल इवेंट क्या होगा, इसके आगे लिख देना है सैंपल स्पेस। सिंपल इवेंट क्या होंगे, सबको अलग अलग करके लिख दो, ठीक है, बिना करली ब्रैकेट के लिख दोगे तो वो बन जाएगा सिंपल इवेंट। ब्लू कॉमा लगा के ग्रीन, ये था सारा क्वेश्चन, वाइट एंड रेड, ठीक है। सिंपल ये करना था आपको, बाद में अलग लिख देना है। नेक्स्ट है draw two balls from a bag containing one red green blue ball each. Same वैसा ही क्वेश्चन है, तो बी पार्ट में आप सैंपल स्पेस क्या बना दोगे, सैंपल स्पेस में आप लिख दोगे रेड ग्रीन ब्लू, ठीक है, रेड ग्रीन और ब्लू और बीच में कॉमा और करली ब्रैकेट, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है C, draw a slip of paper from a bag containing slips of paper with two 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 and five. तो सैंपल स्पेस में क्या आएगा इसका, सी पार्ट में, सी पार्ट में देखो सैंपल स्पेस सिंपल बनेगा। सैंपल स्पेस क्या बनेगा, मैंने बोला था कोई आउटकम कितने भी बार हो एक ही बार उसको लेना है, तो सैंपल स्पेस बनेगा टू एंड फाइव। नेक्स्ट वाले का देखो, draw a marble from a bag containing eight green ten blue six red. तो आप क्या लिखेंगे इसमें सैंपल स्पेस, सैंपल स्पेस में आप लिखेंगे ग्रीन ब्लू और रेड। सिंपल ये काम था आपका। और सिंपल इवेंट में क्या कर देना है, इस तरह से आपको अलग अलग करके इसको लिख देना है। नेक्स्ट है fourth, list all simple event if a slip of paper is drawn from a bag containing slips of paper with 1 2 3 4 5 6 written on each respectively. मतलब छह स्लिप्स हैं एक बैग के अंदर जिसके ऊपर एक से लेकर छह तक काउंटिंग लिखी हुई है और हमें सिंगल स्लिप निकालनी है, ए स्लिप। अब सिंगल स्लिप निकालनी है तो सिंपल इवेंट जो है वो सिंगल सिंगल बनेंगे, ठीक है। जैसे फर्स्ट बनेगा वन, या तो एक आ सकता है, या फिर टू आ सकता है, या फिर थ्री आ सकता है, या फोर, या फाइव, या सिक्स। तो सिंगल सिंगल बनेंगे। तो हमसे बाद में क्वेश्चन किया गया, is one comma two an event of in this sample space, तो इसका आंसर आएगा नो। ऐसा क्यों है? क्योंकि देखो सिंगल स्लिप निकालनी है तो सिंगल वर्ड ही आना चाहिए हर एक इवेंट के अंदर। यहाँ पे डबल है, डबल तब आता है जब यहाँ पे लिखा होता है ट्वाइस या फिर टू स्लिप्स ऑफ पेपर निकालने होते हमें तब, ठीक है। फर्क समझ आया? तो इसका आंसर आ जाएगा नो। लास्ट क्वेश्चन है fifth, state which of these are simple event. नीचे जो गिवन है उसमें कौन से सिंपल इवेंट हैं वो हमें बताना है। Three two for drawing two slips from a bag containing slips labelled one two three four five वाली स्लिप्स हैं और थ्री और टू निकालना है क्योंकि टू स्लिप्स हमें निकालनी है, तो ये जो है वो सिंपल इवेंट है, ठीक है। क्यों है? दो कंडीशन हमें देखनी थी, एक तो थ्री और टू इसमें आना चाहिए था तो थ्री और टू इसमें है, दूसरा दो स्लिप निकालनी है क्योंकि यहाँ पे दो आउटकम्स हैं इसलिए यहाँ पे टू स्लिप्स ही होनी चाहिए। तो दोनों कंडीशन ये फॉलो करता है, इसका आंसर येस है। नेक्स्ट है फोर फोर, तो अब जो बैग होगा हमारा उसमें दो बार फोर होना चाहिए for drawing a two slips from the same bag as in A, लेकिन ए वाले में तो सिंगल फोर है, ठीक है, तो एक फोर तो आ सकता था लेकिन दूसरा फोर नहीं आ सकता है, इसलिए इसका आंसर आएगा नो। नेक्स्ट भी सेम थर्ड थ्री थ्री है, तो हमारे पास जो बैग है उसमें थ्री सिंगल है तो थ्री जो है वो दो बार नहीं आ सकता, या तो यहाँ पे बोलते कि रिप्लेस करना है, लेकिन रिप्लेस वाली कोई कंडीशन नहीं है, तो इसलिए थ्री थ्री जो है इसका सिंपल इवेंट नहीं है। Drawing an odd number from a bag which contain, इस बैग में से ओड नंबर हमें निकालने हैं, एन ओड नंबर, तो एक ओड नंबर जो है इस बैग में से निकल सकता है, तो ये जो है सिंपल इवेंट है। तो प्यारे बच्चों ये थी आपकी एक्सरसाइज नाइनटीन ए। ऐसे ही और नई नई videos देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे चैनल पर आप oxford maths की सिक्स, सेवन्थ, एट्थ की videos देख सकते हैं और साथ के साथ मैथ्स के ट्रिक्स भी आप देख सकते हैं, short tricks, table tricks वगैरह। तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे चैनल पर जाकर आप अलग-अलग और नए videos देख सकते हैं। धन्यवाद।